दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, पटना से यूपी, झारखंड और बिहार के 55 जिलों के लिए चलेगी 570 नई बसें, किराया होगा बहुत कम। जी हां, अब पटना से उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार के अन्य जिलों में आना जाना आसान होगा। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा पीपीटी मोड पर बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के लगभग 55 जिलों में आने जाने के लिए 570 नई नॉन एसी और एसी बसें चलेगी। इससे यात्रियों को काफी आसानी होगी और सबसे खास बात यह है कि इसमें चालक मनमानी तरीके से किराया नहीं ले सकेंगे। आपको बता दें कि अभी तक पटना सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों से आने जाने वाले बसों की संख्या लगभग 750 है। 570 बसें और बढ़ने के बाद बिहार में परिवहन निगम से संचालित होने वाली बसों की संख्या लगभग 1320 हो जाएगी। अगले साल फरवरी माह से यह सेवा शुरू कर दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, देश के टॉप फाइव पढ़ाकू जिला में शामिल है बिहार के ये चार डिस्ट्रिक्ट, आप भी जान ले इनके नाम। जी हाँ, नीति आयोग ने बिहार के चार जिलों को शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन उपलब्धि के लिए बधाई दी है। झारखंड के दुमका के बाद नीति आयोग ने मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका और शेखपुरा जिलों की रैंकिंग देश के राज्य में क्रमशः दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें स्थान पर करते हुए इन जिलों को परिवर्तन का चैंपियन घोषित करते हुए बधाई दी है। देश के पांच सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिलों का सार्वजनिक करते हुए नीति आयोग ने ट्वीट कर चैंपियंस ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग जारी की है। साथ ही झारखंड के एक समेत बिहार के चार जिलों को शिक्षा के क्षेत्र में देश का पांच सर्वश्रेष्ठ सुधार वाला जिला माना है। नीति आयोग द्वारा ट्वीट कर सार्वजनिक की गई डेल्टा रैंकिंग अक्टूबर 2021 में जिलों के प्रदर्शन पर आधारित है। अगली बड़ी खबर, बिहार में 15 से शुरू होगा ठंड का कहर, 24 घंटे में 3 डिग्री लुढ़क गया पटना का तापमान। जी हाँ, बिहार में ठंड का कहर अगले कुछ दिनों में देखने को मिलेगा। पिछले 24 घंटे में ही पटना का पारा लगभग 3 डिग्री तक लुढ़क गया है। इस दौरान अन्य शहरों में भी न्यूनतम तापमान में तेजी से गिरावट देखी जा रही है। पटना के अलावा गया, भागलपुर और पूर्णिया में अधिकतम तापमान में दो से ढाई डिग्री गिरावट आई है। सबसे ज्यादा बक्सर में अधिकतम तापमान चार दशमलव पाँच डिग्री गिरावट दर्ज की गई है। शनिवार की रात से ही ठंड बढ़ने के बाद लोग गर्म कपड़े में नजर आने लगे तो सड़क पर भी सन्नाटा दिख रहा था और सुबह से लोग धूप सेकते नजर आ रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो 15 दिसंबर के बाद 4 से 5 डिग्री तक पारा और नीचे जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी पश्चिमी हवा का प्रभाव तेजी से बढ़ रहा है और पर्वतीय क्षेत्रों से आ रही बर्फीली हवा की वजह से बिहार के अधिकतर शहरों में तापमान में कमी आई है।
अगली बड़ी खबर, पटना सहित आठ जिलों में इस सप्ताह से होगा बालू खनन, अब कम रेट पर मिलेगा लाल बालू। जी हाँ, राज्य में बालू घाटों के नए बंदोबस्तधारी पटना सहित राज्य के आठ जिलों में इस सप्ताह से खनन शुरू करेंगे। पटना, भोजपुर, सारण, औरंगाबाद, रोहतास, गया, जमुई और लखीसराय जिलों के करीब डेढ़ सौ बालू घाटों की ये नीलामी तीन दिसंबर को शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि इन सभी घाटों पर खनन शुरू होने के बाद अब बालू का रेट कम हो जाएगा। अब मकान बनाने वाले लोगों को सस्ते दामों पर आसानी से बालू बाजार में मिल जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वायरस ने फिर बढ़ाई चिंता, पटना में शुरू होगा कोविड सेंटर, मास्क के लिए सड़कों पर बढ़ेगी सख्ती। जी हाँ, देश में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के बीच बिहार में कोविड के मरीज फिर से बढ़ने शुरू हो गए हैं। सबसे अधिक मरीज पटना में मिल रहे हैं। राहत की बात यह है कि राज्य में अभी ओमिक्रॉन वेरिएंट का कोई केस सामने नहीं आया है, लेकिन संक्रमण की बढ़ती रफ्तार ने सरकार की चिंता जरूर बढ़ा दी है। हालात को देखते हुए पटना में जिला कोविड केयर सेंटर शुरू किया जा रहा है। पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में 110 बेड का अस्पताल बनाए जाने की भी तैयारी है। साथ ही आपको बता दें कि कोविड मानक के तहत मास्क का अनिवार्य प्रयोग सुनिश्चित कराने हेतु पांच धावा दल का गठन करने तथा भीड़ भाड़ वाले क्षेत्र में माइकिंग कर लोगों को जागरूक करने का निर्देश दिया है। सिटी बसों में भी मास्क के प्रयोग का अनुपालन कराने को कहा है। अगली बड़ी खबर, विद्युत मंत्रालय ने जारी किया आदेश, घर में स्मार्ट मीटर लगाने से मना करने वाले ग्राहकों की कटेगी बिजली। जी हाँ, बिहार में विद्युत मंत्रालय ने आदेश जारी किया है, अब स्मार्ट बिजली मीटर हर घर में लगेंगे। वहीं अगर कोई उपभोक्ता जो मीटर लगाने का विरोध करेंगे उनका बिजली कनेक्शन काट दिया जाएगा। आपको बता दें कि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बोर्ड में नियम है कि उपभोक्ता द्वारा यदि बिजली के काम में बाधा पहुंचाई जाती है तो उनका बिजली कनेक्शन काट सकता है। बिजली कंपनी स्मार्ट मीटर लगाने के लिए पूरी तरह आजाद है। बता दें कि बिजली कंपनी को नए मीटर लगाने के लिए उपभोक्ताओं से सहमति लेने की आवश्यकता नहीं होगी। अगली बड़ी खबर, राज्य में बनेंगे पांच नए बिजली ग्रिड, ये होगी लागत, इन जिलों को मिलेगा लाभ। जी हाँ, राज्य में पांच और नए बिजली ग्रिड बनाए जाएंगे। प्रस्तावित इन ट्रांसमिशन ग्रिड को बनाने के लिए बिहार ने केंद्र सरकार से राशि की मांग की है। आपको बता दें कि इन ग्रिडों के निर्माण से गया, औरंगाबाद, पश्चिमी चंपारण के अलावा आसपास के जिलों को भी लाभ होगा। अभी इन जिलों में ट्रांसमिशन ग्रिड अधिक दूरी पर है। ऐसे में जब बिजली आपूर्ति व्यवस्था में कोई खराबी आती है तो न केवल ये जिले बल्कि इससे सटे आसपास के जिले में भी इसका असर होता है। इन पांचों ग्रिडों के निर्माण से बिजली आपूर्ति व्यवस्था पर और बेहतर हो जाएगी। इसी उद्देश्य से बिजली कंपनी ने इन पांचों ग्रिड का निर्माण करने का निर्णय लिया है। अगली बड़ी खबर, माध्यमिक के साथ प्राथमिक शिक्षकों की काउंसलिंग भी जनवरी से, अड़तीस हजार शिक्षकों का खत्म होगा इंतजार, पंचायत प्रतिनिधियों के शपथ के बाद जारी होगा शेड्यूल। जी हाँ, बिहार में चौरानवे हजार पदों पर शिक्षकों की भर्ती होना है। अब तक अड़तीस हजार शिक्षकों का चयन किया जा चुका है, लेकिन बीच में पंचायत चुनाव की वजह से नियोजन प्रक्रिया रोक दी गई है। प्राथमिक शिक्षकों के लिए नियोजन की तारीख 14 दिसंबर से 22 दिसंबर निकाली गई थी।
लेकिन शनिवार की शाम इसे भी रद्द कर दिया गया है। माध्यमिक शिक्षकों का नियोजन शेड्यूल भी जनवरी से पहले नहीं आ पाएगा। शिक्षा विभाग के अपर सचिव संजय कुमार ने बताया कि 1200 नियोजन इकाइयाँ ऐसी है जहां काउंसलिंग नहीं हो पाई है। अब तक अड़तीस हजार शिक्षकों का चयन काउंसलिंग से कर लिया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग से विभाग ने काउंसलिंग को जारी रखने की अनुमति मांगी थी, पर आयोग ने अनुमति नहीं दी है। अब 12 तारीख को चुनाव आचार संहिता खत्म हो रही है। इसके बाद वर्ग एक से पाँच के नियोजन के लिए नए मुखिया आएंगे, छः से आठ के लिए पंचायत समिति के प्रमुख आएंगे और नौवीं से बारहवीं के लिए जिला परिषद के अध्यक्ष। मुखिया तो सीधे चुनाव जाते हैं, पर पंचायत समिति के प्रमुख और जिला परिषद के अध्यक्ष का चयन आपस में सदस्यों के माध्यम से होना है। ये सारी कार्रवाई 31 दिसंबर तक पूरी कर ली जाएगी। विभाग इंतजार कर रहा है कि इस बारे में पंचायती राज निर्देश दे ताकि काउंसलिंग की तिथियां निर्धारित कर नियोजन प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा सके। अगली बड़ी खबर, आईजीआईएमएस में जल्द होगी जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्ट की व्यवस्था, 23 लाख रुपए किए गए जारी। जी हाँ, कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीजों की संख्या देश में कुल 33 हो गई है। इसे लेकर बिहार सरकार भी अलर्ट मोड पर है। आईजीआईएमएस में जीनोम सैंपल की जांच की व्यवस्था सरकार ने की है। इसे लेकर 23 लाख की राशि उपलब्ध कराई गई है। ऐसे में अब जल्द ही आईजीआईएमएस में ओमिक्रॉन की जांच भी शुरू की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में मरीजों को अस्पताल पहुंचाने में अब नहीं होगी देर, सरकार खर्च कर रही है पौने दो अरब रुपए। जी हाँ, बिहार सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने के इरादे से 750 एम्बुलेंस खरीदने की मंजूरी दी है। इन एम्बुलेंस की खरीद पर एक दशमलव इकहत्तर अरब रुपए से अधिक की राशि खर्च होगी। स्वास्थ्य विभाग ने शुक्रवार को राशि जारी कर दी है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार कोरोना के दौरान ग्रामीण क्षेत्र के मरीजों को अस्पताल तक पहुंचाने के दौरान एम्बुलेंस की कमी को लेकर काफी समस्याएं हुई थी, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने परिवहन व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए तत्काल एक हजार एम्बुलेंस खरीदने की मंजूरी दी। मार्च 2022 तक इन एम्बुलेंस की खरीद हो जानी है। बड़ी खबर, बिहार में 15 दिसंबर से थर्मोकोल पर लगेगा प्रतिबंध, निर्माताओं ने राज्य सरकार से की है समय देने की मांग। जी हां, भारत सरकार द्वारा जारी गजट ऑफ इंडिया जो 12 अगस्त 2021 को प्रकाशित किया गया था, उसके अनुसार पूरे देश में थर्मोकोल से बने और एकल उपयोग में आने वाले वस्तुओं पर 1 जुलाई 2022 से पूरी तरह से प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया गया है। लेकिन केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना से पहले ही बिहार में 15 दिसंबर 2021 से थर्माकोल से बनी वस्तुओं पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। बिहार के थर्माकोल निर्माताओं ने राज्य सरकार के इस फैसले के खिलाफ प्रदर्शन किया। थर्माकोल निर्माताओं ने कहा कि बिहार सरकार इन वस्तुओं के स्थान पर जो नई वस्तु आएगी उसके मशीनों के आयात और नई वस्तुओं के पर्यावरण अनुकूलता की जांच जो सीआईपीटी चेन्नई द्वारा की जाती है उसके विषय में हम सभी निर्मातागण को समय नहीं दे रही है, जबकि हम लोगों ने बिहार पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के सचिव दीपक कुमार सिंह को इन विषयों के बारे में बताया है और हमें सकारात्मक आश्वासन भी प्राप्त हुआ है।
अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी के रेलवे जंक्शन पर होगी एयरपोर्ट की सुविधा। जी हाँ, स्टेशन पुनर्विकास योजना के तहत मुजफ्फरपुर जंक्शन पर यात्रियों को ट्रेवलर की सुविधा मिलेगी। महानगरों के एयरपोर्ट की तर्ज पर मुजफ्फरपुर जंक्शन पर लगने वाले ट्रेवलर की मदद से यात्री बड़े आराम से कॉन्कोर्स तक पहुंचेंगे। मुजफ्फरपुर जंक्शन पर यात्रियों को विश्व स्तरीय सुविधा उपलब्ध कराने के लिए रेल भूमि विकास प्राधिकरण ने कॉनकोर्स एवं एलिवेटेड सड़क के साथ ट्रेवलर की सुविधा के लिए तैयारी की है। यात्री रैंप व एक्सेलेटर के अलावा ट्रेवलर से कॉनकोर्स तक पहुंचकर ट्रेनों का इंतजार करेंगे। ट्रेन आने पर यात्री ट्रेवलर से प्लेटफॉर्म पर उतरकर ट्रेनों में सवार होंगे। प्लेटफॉर्म व रेलवे लाइन के ऊपर सेट का प्रावधान किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि यात्री प्लेटफॉर्म के बदले कॉनकोर्स पर ट्रेनों का इंतजार करेंगे। 40 मीटर चौड़ी कॉनकोर्स पर कैफेटेरिया व अन्य सुविधाएं होगी। ट्रेवलर से सबसे अधिक सहूलियत बुजुर्ग, बच्चे व दिव्यांग यात्रियों को होगी। अगली बड़ी खबर, स्कूल जमा कराएगा पेरेंट्स के वैक्सीनेशन का प्रमाण। प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट के गार्जियन के नहीं चलेगी वैक्सीन में मनमानी, दोनों डोज जरूरी। जी हाँ, वैक्सीनेशन को लेकर प्राइवेट स्कूल नया प्लान तैयार कर रहे हैं। अब ऐसे बच्चों को स्कूल आने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है जिनके पेरेंट्स वैक्सीनेशन में मनमानी कर रहे हैं। इसके लिए जनवरी तक का समय दिया जा रहा है। इस दौरान बच्चों को अपने पेरेंट्स का वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र स्कूलों को देना होगा। Private school and children welfare association का कहना है कि वैक्सीनेशन को लेकर सरकार ने जो रणनीति बनाई है उस पर काम किया जाए जिससे वैक्सीनेशन में मनमानी नहीं हो सके। अगली बड़ी खबर, बिहार में डीजे सखी बनकर रोजगार हासिल करेगी महिलाएं, शहरी क्षेत्र में खुलेंगे 2000 कॉमन सर्विस सेंटर। जी हाँ, बिहार में महिला सशक्तिकरण को निरंतर आगे बढ़ाने में जुटी नीतीश सरकार को केंद्र से सहयोग मिल रहा है। अगले दो साल में प्रदेश के शहरी नगर निकायों में 2000 नए कॉमन सर्विस सेंटर खुलेंगे। शहरी स्वयं सहायता समूह की महिलाएं कॉमन सर्विस सेंटर का संचालन करेंगी। इन महिलाओं के समूह को प्रशिक्षित कर उन्हें कॉमन सर्विस सेंटर के संचालन की जिम्मेदारी दी जाएगी। यह समूह अपने वार्ड में लोगों को कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से बुनियादी सुविधाएं मुहैया करेगी। कॉमन सर्विस सेंटर को खोलने के लिए एक गवर्नेंस सर्विस इंडिया लिमिटेड ने सहमति दे दी है। सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक अप्रैल में पटना, भोजपुर, गया, बक्सर, सारण, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, पूर्णिया, किशनगंज, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, मुंगेर और वैशाली जिले में 645 कॉमन सर्विस सेंटर खोलने को तैयारी चल रही है। और अंत की बड़ी खबर, बीएसएससी की 14 दिसंबर को होने वाले प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की काउंसलिंग स्थगित। जी हाँ, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने 4 दिसंबर को होने वाले प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा काउंसलिंग तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दी है। कर्मचारी चयन आयोग ने 12 दिसंबर 2021 को इस संबंध में नोटिस जारी किया है। नोटिस के अनुसार 14 दिसंबर को निर्धारित काउंसलिंग के लिए अगली तिथि के लिए सूचना आयोग की वेबसाइट www.bssc.bihar.gov.in Bihar dot N I C dot in पर प्रकाशित की जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में कोरोना के बढ़ते हुए मामले को देखते हुए सरकार को किन चीजों पर पाबंदी लगानी चाहिए? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।